स्वदेशी कार निर्माता कंपनी mahindra मोटर्स और TATA मोटर्स जब भी अपना कोई बिग लॉन्च की तैयारी में होते हैं तो मार्केट में पहले से ही एक बूम आ जाता है और इसी साल जुलाई में mahindra मोटर्स के तीन जबरदस्त प्रोडक्ट लॉन्च होने वाले हैं और इनके बारे में जो इंफॉर्मेशन mahindra मोटर्स द्वारा शेयर की गई है जबरदस्त चौंकाने वाली है, क्योंकि यहाँ पर mahindra मोटर्स जिन गाड़ियों को लॉन्चिंग की तैयारी में है वो कंपनी के कोई रूटीन प्रोडक्ट न होकर ग्लोबल प्रोडक्ट हैं और जिन्हें सबसे पहले इंडिया में लॉन्च किया जा रहा है। और mahindra मोटर्स के ये प्रोडक्ट ग्लोबल प्रेजेंस रखने वाली कंपनियों को भी तगड़ा झटका देने वाले हैं अपने प्राइस रेंज में, जहां पर ये इंडियन कस्टमर्स की नीड बनेंगे, वहीं पर अपनी क्वालिटी, लुक और फीचर से ग्लोबल मार्केट में भी धमाल मचाने वाले हैं। तो दोस्तों, mahindra मोटर्स 2022 जुलाई में अपनी तीन नई शानदार SUV लॉन्च करने वाले हैं। और जहां तक बात है इनके बारे में, फर्स्ट है आपकी mahindra XUV 900 कूपे। जी हां, जिस गाड़ी को ऑटो एक्सपो में शोकेस किया गया था काफी समय पहले, अब वो कूपे स्टाइल की XUV 900 जुलाई में लॉन्च होने वाली है और कंपनी ने इस SUV के इंटीरियर और फीचर से जुड़ी काफी कुछ इंफॉर्मेशन शेयर कर दी है। बात करें इनके फीचर और लुक की, तो लुक में ये बड़ी-बड़ी इंटरनेशनल कंपनियों को तगड़ा कंपटीट करने वाली है। इसके अलावा नेक्स्ट गाड़ी है mahindra XUV 300 इलेक्ट्रिक और mahindra XUV 700 इलेक्ट्रिक। कुल मिलाकर ये तीन गाड़ियां mahindra मोटर्स की जुलाई 2022 में लॉन्च होने वाली हैं और ये तीनों ही गाड़ियां बॉर्न इलेक्ट्रिक प्लेटफॉर्म पर बेस्ड हैं। और माना जा रहा है कि mahindra की upcoming electric SUV mahindra XUV 300 के साथ mahindra KUV 100 भी लॉन्च होने वाली है। और इन दोनों ही SUV के कॉन्सेप्ट मॉडल से 2020 के ऑटो एक्सपो में पर्दा उठ गया था। फिलहाल आपको ये जानना जरूरी है कि mahindra ने इसके बारे में जो इंफॉर्मेशन शेयर की है एक्सटीरियर और इंटीरियर के बारे में, इन नई SUV के अंदर ड्यूल टोन रेड और ब्लैक कलर थीम होगी। इसी के साथ mahindra XUV 700 की तरह ही ड्यूल स्क्रीन सेटअप होगा, जिसमें सेंटर में टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम और ड्राइविंग सीट के ठीक सामने एक HD स्क्रीन होगी। और mahindra अपनी इस SUV का डिज़ाइन काफ़ी फ्यूचरिस्टिक रखने वाली है और इसे डिज़ाइन किया गया है UK based mahindra advance design Europe के अंदर।
और जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं उसके अनुसार SUV Mahindra XUV 300 और Mahindra XUV 700 और Mahindra XUV 900 कूपे जो लॉन्च होने वाली हैं, उसमें आपको मिलने वाला है एडास का सिस्टम और इसमें automatic emergency braking, traffic sign recognition, front collision warning के साथ अन्य जरूरी फीचर से लैस कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी समेत सभी खूबियाँ देखने को मिलने वाली हैं। और इन्हीं गाड़ियों में Mahindra K U V one hundred electric version भी लॉन्च होने वाला है और जिसका बताया जाता है सिंगल चार्जिंग पर 200 से 250 किलोमीटर तक माइलेज होने वाला है। चार्जिंग की बात करें तो उसे घर में रेगुलर एसी चार्जर से 6 घंटे में फुल चार्ज किया जा सकता है और फास्ट चार्जिंग से केवल एक घंटे में फुल चार्ज किया जा सकता है। प्राइस रेंज इसकी अप्रॉक्स एट टू नाइन लाख के आसपास होने वाली है। तो मिड रेंज के अंदर भी अब इलेक्ट्रिक गाड़ी mahindra की लॉन्च होने वाली है। और इसके बाद बड़ा अपडेट है TATA मोटर्स की तरफ से। TATA की आइकॉनिक SUV Tata Sierra जल्द ही लॉन्च होने वाली है और इसके अलावा TATA मोटर्स आने वाले कुछ समय में 10 नई इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ भी लॉन्च करने वाले हैं। और यहाँ पर जो सिएरा लॉन्च होगी, जिसको 2020 के ऑटो एक्सपो में शेयर किया गया था, ये कंपनी की फर्स्ट कार होगी जो सीधा इलेक्ट्रिक वर्जन में लाई जाएगी, यानी कि इसका कोई पेट्रोल या डीजल वर्जन नहीं होगा, ये बॉर्न इलेक्ट्रिक प्लेटफार्म पर आधारित होगी। और दोस्तों आपको बता दें कि TATA सिएरा कंपनी की एक पॉपुलर SUV रही है और इस गाड़ी के अंदर फोर व्हील ड्राइव सिस्टम के साथ 2.0 लीटर का डीजल इंजन मिलता था, लेकिन अपकमिंग TATA सिएरा को पेट्रोल डीजल नहीं केवल इलेक्ट्रिक वेरिएंट में लॉन्च किया जाएगा और इसका इलेक्ट्रिक वर्जन पारंपरिक 5 डोर लेआउट में आएगा। और रिपोर्ट्स की माने तो TATA सिएरा पर काम काफ़ी समय से चल रहा है और यहाँ पर TATA मोटर्स कुछ पेट्रोल इंजन पर आधारित गाड़ियों को इलेक्ट्रिक वर्जन में लॉन्च करने वाले हैं। और यहाँ पर मार्केट में अवेलेबल सभी इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बात करें, वो चाहे TATA मोटर्स की हो या फिर एमजी या हुंडई की, तो सिएरा उन सबसे ज़बरदस्त बेटर होने वाली है। इसलिए कंपनी सिएरा को डेवलप करने के लिए काफ़ी वर्क कर रही है। और दोस्तों इसके अलावा इंफॉर्मेशन है कि TATA मोटर्स नेक्सॉन ईवी का भी लेटेस्ट वर्जन लॉन्च करने वाले हैं, जिसमें करंट वर्जन से काफ़ी ज़्यादा माइलेज होगा, क्योंकि करंट में जो नेक्सॉन ईवी है 312 का माइलेज देती है, जबकि नेक्स्ट जनरेशन नेक्सॉन ईवी 400 का माइलेज देने वाली है। और यहाँ पर यह भी इम्पोर्टेंट है कि TATA मोटर्स अपनी दो और गाड़ियों के इलेक्ट्रिक वेरिएंट लाने वाले हैं। फर्स्ट है एल्ट्रोज, जिसका ईवी वर्जन आने वाला है, और इसके अलावा TATA टियागो, उसका भी इलेक्ट्रिक वर्जन लॉन्च होने वाला है। इसके अलावा एक और बड़ा अपडेट है mahindra मोटर्स की तरफ से। तो mahindra की दिलों पर राज करने वाली mahindra XUV300, जो सेफ्टी में भी 5 स्टार है, तो अगर आप mahindra की इस गाड़ी को परचेज करने का प्लान बना रहे हैं तो आपके लिए खुशखबरी है। कंपनी जल्द ही अपनी इस सुपरहिट कॉम्पैक्ट SUV 300 का फेसलिफ्ट लाने वाली है। और XUV 300 को फरवरी 2019 में लॉन्च किया गया था और हाल में ही इस दमदार SUV के फेसलिफ्ट वर्जन को रोड पर टेस्टिंग के दौरान देखा गया है। और SUV का नया वर्जन मौजूदा वेरिएंट से ज़्यादा पावरफुल और स्टाइलिश होने वाला है। और इसके बारे में जो इंफॉर्मेशन शेयर हुई है, अपडेटेड वर्जन में SUV के लुक्स के साथ साथ इसके इंजन और इंटीरियर में भी चेंज आपको नजर आने वाला है। और जो इसके बारे में रिपोर्ट्स हैं, कंपनी पहले से ज़्यादा पावरफुल 1.2 लीटर का एम स्टॉलिन टर्बोचार्ज इंजन ऑफर करने वाली है। और यह इंजन 130 PS की पावर 239 एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करेगा। और कंपनी ने इस इंजन को 2020 में ऑटो एक्सपो में XUV 300 स्पोर्ट्स कॉन्सेप्ट के नाम से शोकेस किया था। इसके अलावा इसमें 6 स्पीड मैनुअल, 6 स्पीड AMT का गियर बॉक्स मिलेगा। और जहां तक बात है मौजूदा वर्जन की, तो इसमें 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल मिलता है। इंटीरियर में भी काफ़ी कुछ नया बदलाव होगा। नया इंटीरियर में आपको न्यू डैशबोर्ड होगा, नया टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम और डिस्प्ले का रेजुलेशन भी पहले से ज़्यादा बेटर होने वाला है। तो दोस्तों ये है अभी तक की ऑटोमोबाइल्स वर्ल्ड्स की लेटेस्ट न्यूज और इंफॉर्मेशन। तो अगर आप भी रहना चाहते हैं सबसे पहले ऑटोमोबाइल्स वर्ल्ड की इंफॉर्मेशन से अपडेट, तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब करें, प्रेस करें बेल का आइकॉन, ताकि हर इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको टाइम से मिलती रहे। और आप जब भी न्यू गाड़ी परचेज करें तो हमेशा उसका लेटेस्ट वर्जन परचेज करें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। नमस्कार दोस्तों।